गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी, और वो ये कि मैं अपने Spotify podcast learn English with Sartaj पर हर एमडब्ल्यूएफ यानी कि मंडे, वेंसडे और फ्राइडे को एक्सक्लूसिव सीरीज अपलोड करता हूं, जिससे सुनकर आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। और मेरा ये पॉडकास्ट बिल्कुल फ्री है। पॉडकास्ट समझते हैं ना आप, एक ऑडियो प्लेटफॉर्म जहां पर आप मुझे सुनकर अंग्रेजी सीख सकते हैं। सो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए क्लिक कीजिए, Spotify एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां पर सर्च कीजिए मेरा podcast learn English with Sartaj और उसे फॉलो कर लीजिए। और हां, वहां पर एक बेल आइकन भी होगा, उसे भी दबा दीजिए। यार एक सवाल का जवाब दो, अगर आपकी हो जाए कहीं पर गुत्थम गुत्थी यानी कि लड़ाई यानी कि मारपीट, और वहां पर आपको बोलनी हो english, वैसे ऐसे में english किसको ध्यान आएगी, मान लो माना कि एक्स बराबर english बोलनी है, तो आप ऐसे में क्या करोगे? अब आपके दिमाग में यही नहीं आएगा कि english में इसको बुरा भला भला बुरा कैसे कहूं, क्या बोलूं, गुस्से में कैसे english बोलते हैं। बट डोंट वरी, आपको हर एक चीज सिखाने का मैंने ठेका ले रखा है। आज के इस क्लास में मैं आपको पूरे दस ऐसे सेंटेंसेस सिखाऊंगा जिन्हें आप लड़ाई झगड़े में या गुस्से में किसी से भी बोल सकते हैं। आपको नॉलेज के लिए सारी चीजें पता होनी चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि कुछ वाक्य ऐसे भी होंगे जो थोड़े से आपको लग सकते हैं, ओ नहीं नहीं ये ये क्यों बता रहे हैं सर, ये गलत चीज है, मतलब ये पब्लिकली नहीं बतानी चाहिए, बट लेकिन ज्ञान के लिए क्या करूं, आपके लिए लेकर आना पड़ता है, वरना आप खामखाई गूगल पर उल्टी चीजें सर्च करोगे और कुछ खुलखुला गया तो फिर मैं जिम्मेदार अपने आप को ठहराऊंगा। सही है। अब ये कमाल कमाल के लड़ाई झगड़े वाले सेंटेंसेस सीखने के लिए इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं दस ऐसे कमाल कमाल के सेंटेंसेस जिन्हें आप लड़ाई झगड़े में, गुत्थम गुत्थी में या फिर गुस्से में अपने दोस्तों वगैरह के साथ, अपने भाई बहनों के साथ, क्योंकि गुस्सा भाई बहनों के बीच भी हो जाता है कभी कभार, छोटी मोटी तकरार, तो आप यूज कर सकते हैं। आइए एक एक करके बताता हूं। पहला वाला है Muh tod dunga तेरा, Muh tod dunga तेरा। ओ भाई रिलैक्स, सेंटेंस है बस ये, ठीक है, इसे दिल पे मत लेना प्लीज, ये सिर्फ मैं आपकी नॉलेज के लिए आपको सिखा रहा हूं। Muh tod dunga तेरा। अब इस तरीके का प्यारा सा वाक्य हम अपनी देसी भाषा में बोल लेते हैं। नहीं बोला होगा तो आपने सुना तो जरूर होगा कभी ना कभी, Muh tod dunga तेरा, फालतू मत बोलियो, ठीक है। तो इसे english में कैसे बोलेंगे? वेल, इसे english में बोलने का बेहद सिंपल सा तरीका है। इसे आप english में बोल सकते हैं I trash you, I will trash you. वो विल थोड़ा ना देसी मतलब अंग्रेज बन के बोलना है, I'll trash you, I'll trash you, ऐसे I'll trash you। Trash का मतलब होता है वही तोड़ फोड़ देना, थोड़ा बिगाड़ देना या बॉडी वॉडी तो जो भी है, ठीक है। तो इस तरह से आप बोल सकते हैं I'll trash you। Try कीजिए फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, आज किसी को भेज के देखिए I'll trash you, बाद में आप चाहे खुद ट्रैश हो जाए। आओ अब नेक्स्ट वाला देखिए। अगला वाला है Mujhse mat ulajhiyo, Mujhse mat ulajhiyo। देखो भाई साहब ये वाला भी दादागिरी दिखाने के लिए बढ़िया सेंटेंस है, Mujhse mat ulajhiyo। आपने सुना जरूर होगा, बोला भी है, ये तो अच्छी बात है, चलो मुबारक हो, हाथ मिलाओ बेटा, चलो बैठ जाओ। हाँ तो Mujhse mat ulajhiyo, अब ये वाला वाक्य भी भाई बोलने में अक्सर आ जाता है और हम लोगों से सुन भी लेते हैं, Mujhse mat ulajhiyo, जानता नहीं है तुम्हें मैं कौन हूं, Mujhse mat ulajhiyo, बहुत गुस्सा तेज है मेरा, Mujhse mat ulajhiyo, फोड़ फाड़ के रख दूंगा। बेटा english बता रहा हूं, रुक जा, ये ऐसे बोलूंगा नहीं तो टाइम कैसे खींचेगा मेरा, रुक जा। तो Mujhse mat ulajhiyo, इसे आप english में बोल सकते हैं don't mess with me, Don't mess with me. ओहो, इससे मुझे याद आ गया मांस, मैं हूं मांस, वो पैर घुमा के तूफान जो खड़ा कर देता था। चलो खैर, तो Mujhse mat ulajhiyo, जो है don't mess mass with me, sorry mess with me, don't mess with me, ये भी बहुत बढ़िया है, रट्टा मार लो। और मैं तो कह रहा हूं गली मोहल्ले में निकलते ही बाहर निकलो ना, ऐसे कहते निकलो don't mess with me, uncle ji don't mess with me, aunty ji तो don't mess with me, ऐसे बोल दो। ओहो वायरलेस हो रहे हैं आजकल हम, आए आए माइक में मजा बाँध दिया। आओ अब नेक्स्ट वाला देखें। और भैया नेक्स्ट वाला है Gardan tod dunga तेरी, Gardan tod dunga तेरी। ओ भाई जिसको तेरी मेरी भाषा से थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है ना, सॉरी यार क्या करूं, लेकिन नॉलेज के लिए सिखाना पड़ रहा हूं। ओके इज्जत से बोल देता हूं, आपकी गर्दन तोड़ दूंगे, अच्छा लग रहा है कोई है, गर्दन तोड़ दूंगा तेरी। अब इसे english में कैसे बोलेंगे? वेल बेहद सिंपल सी चीज है, इसे आप english में बोल सकते हैं I will wring your neck. मैं ज्यादा अंग्रेज बन गया, जरा आराम से बताता हूं। I will wring, ring नहीं है ये, रिंग वाह नहीं बोलते बट इसे रिंग बोलते हैं। I wring your neck, wring मतलब होता है निचोड़ देना, तोड़ देना, ऐसे। तो I wring your neck यानी कि मैं तुम्हारी गर्दन तोड़ दूंगा, गुद्दी तोड़ दूंगा, ऐसे हम गांव वगैरह में बोलते हैं ना, गुद्दी तोड़ दूंगा तेरी, गर्दन तोड़ दूंगा तेरी। तो ये आप बोल सकते हैं, बस बोलना है, करना नहीं है, ये सिर्फ बोलने के लिए होते हैं, सही है, याद रखना बेटा। आओ अब नेक्स्ट वाला देखें। नेक्स्ट वाला है, Abhi batata hu मैं कौन हूं, रुक जा रुक जा रुक जा, Abhi batata hu, अभी बता, हाँ हेलो राकेश कहाँ गए, भाग गए, Abhi batata hu, रुक जा, अभी और राकेश आ रहा है, हग, हग करने गया किसी को। तो Abhi batata hu मैं कौन हूं, इसे आप english में कैसे बोल सकते हैं? वेल आप इसे english में बोल सकते हैं I saw you who I am. I saw, पहली बात तो सो नहीं यार, प्रोनाउंसिएशन ही मैंने खराब कर ली। I show you who I am, saw मतलब होता है सी की सेकंड फॉर्म, शो ऐसे। I show you who I am, I show you who I am, इसका मतलब है अभी दिखाता हूं, I show you, मैं दिखाता हूं, who I am कि मैं कौन हूं। तो ये वाला वाक्य भी भाई साहब आप बोल सकते हैं, आपके मुंह से फूल बरस रहे जब आप ये बोलेंगे। बोल के देखो एक बार, आप बोलो तो सही। अभी वीडियो रोको, व्हाट्सएप बोल दो किसी को, सही हिंदी भी बता देना उन्हें। आओ नेक्स्ट वाला देखें। नेक्स्ट वाला है तू होता कौन है मुझे समझाने वाला, तू होता कौन है मुझे समझाने वाला। अब आपका कहीं झगड़ा हो गया, अब कोई सज्जन आपको समझा रहे हैं, भाई बेटा, बेटा नहीं भाई, बराबर कहिए, मान लीजिए आपके भाई कैसे क्यों लड़ रहे हो यार, छोड़ दो। तो आप तू होता कौन है मुझे समझाने वाला है, तू पता नहीं मैं कौन हूं, ओ वहीं पिट गए आप, वही अच्छी तरह छेद दिया, फिर सबने मिलकर अच्छा हुआ। तो तू होता कौन है मुझे समझाने वाला। अब आपको अगर ये बोलना है तो इसे english में आप बड़े ही सिंपल सरल प्यारे से शब्दों में, मैं तो कहता हूं शहद टपके हुए शब्दों में बोल सकते हैं। और आप बोल सकते हैं who are you to teach me, who are you, तुम कौन हो टू टीच मी, जो मुझे समझाने चले हो, तुम होते कौन हो मुझे समझाने वाले। तो इस तरह से भी इस वाक्य को बखूबी आप अपने कैरेक्टर में निभा सकते हैं, आपको मजा जरूर आएगा, सही है। तो याद कर लो इसे भी, who are you to teach me, भाई होते कौन हो आप मुझे समझाने वाले। आओ अब नेक्स्ट वाला समझाऊं। भैया नेक्स्ट वाला है Badla to lekar rahunga tujhse, Badla to lekar rahunga tujhse, भाई कुछ भी हो जाए बदला जरूर लूंगा, देख लूंगा तुझे। हाँ ऐसे भी कहते हैं, ऐसे भी कहते हैं, देख लूंगा तुझे, कोई बात नहीं, आज तो चला जा भाई साहब, देख लूंगा तुझे। सब Badla to lekar rahunga तुझसे या देख लूंगा तुझे, ये भी इसका मतलब यही होता है, देख लूंगा तो मतलब खाली मुंह दिखाइए थोड़ी, पैसे रख गए गोद में रख गया, लो आपका रोका हो गया, देख लिया आपको, ऐसे थोड़ी, मतलब वो ये कह रहा है कि Badla to lekar rahunga तुझसे। तो इसे आप english में कैसे बोलेंगे? इसे आप english में बोलेंगे I take revenge on you, I will take revenge on you. Revenge का मतलब होता है बदला। वो गजनी फिल्म देखना, उसके सीने पे टैटू में रिवेंज लिखा होगा कहीं, तो उसे देख के वो ऐसे बोला वो बदला, बदला लेना है, बदला बदला, ऐसे समझ लेता था। मैं तो सोच रहा था कच्छा ना बदल ले अपना, इसे पड़ गए बदला बदल लो, चलो खैर। तो I take revenge on you यानी मैं तुमसे बदला लेकर रहूंगा, मैं तुम्हें देख लूंगा। ये भी बड़ा खूबसूरत सा है, प्यार भरा है। तीन चार से नीचे गली मोहल्ले में बोल दो, पता लग जाएगा तुम्हें खुद। आओ अब नेक्स्ट वाला देखें। और भैया नेक्स्ट वाला है दोबारा ना हो जाए ऐसा, समझ गए, होना नहीं चाहिए दोबारा से। अब ऐसे भी हम बोल देते हैं गुस्से में दोबारा ना हो जाए ऐसा, बस अब हो गया तो हो गया, ये तीसवीं बार हुआ है, इकतीसवीं बार ना हो जाए, ठीक है चालीस हो गया, ठीक है पचास हो गया, ठीक है पचपनवीं बार ना हो जाए, चलो खैर। अब आपको अगर ये बोलना है कि दोबारा ना हो जाए ऐसा, तो आप इसे english में कैसे बोलेंगे? इसे आप बोल सकते हैं it must not be happen again. इसका यही मतलब होता है कि दोबारा ना हो जाए, बस अब जो चीज हुई है ना मेरे साथ, मेरी जो बेइज्जती की है, दोबारा ना हो जाए मेरी बेइज्जती, ये आप बोल सकते हैं। ये भी बेहद खूबसूरत है। अरे भाई साहब जितने भी आज बड़े सभ्य है, बड़े पढ़े लिखे वाले, बहुत तमीज वाले, सारे आप रट लो, सही है। आओ नेक्स्ट वाला दिखाऊं। और भैया नेक्स्ट वाला है निकल ले पतली गली से, चल निकल ले पतली गली से, निकल ले पतली गली से। इसका क्या मतलब, पहले इसका अर्थ समझा दूं, बाद में मैं अर्थशास्त्री बन जाऊंगा। निकल ले पतली गली से, इसमें कवि कहना चाहता है कि मेरे सामने अब मत रहिए, अब अपनी तशरीफ ले जाइए वरना मुझे गुस्सा आ जाएगा, ये कहना चाहता है। कवि का तात्पर्य यह है, मतलब निकल ले पतली गली से यानी कि मेरी नजरों से दूर हो जाओ, चले जाओ यहां से वरना मुझे और गुस्सा आ जाएगा, यहां से हट जाओ। तो हम देसी भाषा में बोलते हैं निकल ले पतली गली से। इसे english में कैसे बोलेंगे? तो english में आप इसे बोल सकते हैं disappear from here, disappear from here यानी कि यहां से गायब हो जाओ। डिसअपियर का मतलब होता है गायब होना। अंग्रेजी में आप ये मत सोचना कि हिंदी में पतली गली आ रहा है तो, तो गो फ्रॉम पतली स्ट्रीट, भाई ऐसे नहीं होता है। english में तरीका अलग होता है। तो english का तरीका है डिसअपियर फ्रॉम here, ऐसे बोलेंगे। अगर आप english में ऐसे बोलेंगे ना गो फ्रॉम पतली स्ट्रीट, भाई अंग्रेज कहेंगे ये क्या बोल रहा है, उन्हें खुद समझ में नहीं आएगा। तो उनको उनके तरीके से पतली गली से निकालो, डिसअपियर फ्रॉम here. ये भी प्यारा सा है। आप पतली गली से मत निकलो, मैं अभी निकलता हूं, नेक्स्ट वाली स्लाइड में आप निकलो। और भैया नेक्स्ट वाला है जब बुला ला किसी को भी। ओ, ओ, ओ राहुल बुला के मतलब भाई मैं तो मजाक कर रहा था, बैठ जा बेटा बैठ जा, फीस नीचे रख दे फर्श पे, अभी उठा लूंगा, कभी कोई और उठा ले। तो आप जब बुला ला किसी को भी, अब ये वाला वाक्य हमें किसी से बोलना है, जब बुला ला किसी को भी, हाँ देख लेंगे, अरे मैं डरता नहीं हूं किसी से भी, जब बुला ला देख लेंगे किसको बुला के लाता है। ये english में कैसे बोलेंगे? वेल इसको बोलने का भी एक बेहद प्यारा सा तरीका है, बहुत आसान है। मैं ड्रामेबाजी क्यों कर रहा हूं, गर्मी लग रही है इसलिए मैं आपको बताता हूं। जब बुला ला किसी को भी, इसे english में बोलेंगे call your well wishers, कॉल your well wishers, यानी कि तुम्हारे जो चाहने वाले हैं ना, वेल विशर्स है, जा कॉल करो उन्हें, बुला लाओ। Call your well wishers, call मतलब बुलाना होता है, मैं सोचना फोन करने की बात हो रही है। कॉल your well wishers यानी कि जब बुला ला अपने चाहने वालों को, जब बुला ला किसी को भी, तो लड़ाई झगड़े में ये वाला वाक्य बेहद प्रसिद्ध है, हर किसी कवि के मुंह से फूटता ही है। जब बुला ला किसी को भी हो, वो बुला लाए ना तब खुद नहीं दिखेगा। आओ अब नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नेक्स्ट वाला है हाथ मत लगा दियो, टच मत कर दियो, फोड़ दूंगा। हाथ मत लगा देना, हाथ मत लगा दियो, ऐसे भी आप लड़ाई झगड़े में सुनते ही होंगे। आ, मैं चाहता हूं आपका कभी ऐसा झगड़ा ना हो, लेकिन आप अगर सुनते हैं तो वहीं पे लड़ाई छोड़ के english में पहले ट्रांसलेट करने बैठ जाना। हाथ मत लगा दियो, आप किसी भी चीज को, चाहे अपने आप को बंदा कहे मुझे हाथ मत लगा दियो, या कोई चीज रखिए हाथ मत लगा दियो, किसी दूसरे को हाथ मत लगा दियो, तो ये कैसे बोलेंगे? इसे आप english में बोलेंगे dare not to touch it, dare not to touch it. अगर मुझे कह रहे मुझे हाथ मत लगा दियो, लेकिन मुझे नहीं बोला, खाली ऐसे बोला हाथ मत लगा दियो, क्या है मुझे ही रहे, तो इट की जगह मी आ जाएगा, dare not to touch me. और अगर इसे कह रहे हैं हाथ मत लगा दियो, समझ गया, ये खड़ा है मेरा भाई है, हाथ मत लगा दियो, अब हिम आ जाएगा, dare not to touch him. लड़की है तो हर आ जाएगा, dare not to touch her. तो कुल मिला के डेयर not to, और जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं कि इसे हाथ मत लगा दियो, उस चीज का नाम english में कर देंगे। तो इस तरह से भी आप लड़ाई झगड़े में बोल सकते हैं। ओके गाइस, अब बारी आ गई है आपके मेरे झगड़े की, लेकिन यह है प्यार वाला झगड़ा, क्योंकि आज हम करने वाले हैं एक प्यार वाला होमवर्क। आज का होमवर्क यह है कि आपको एक प्यारा सा कमेंट करना है इस वीडियो की तारीफ में। मैंने कुछ नया स्टाइल, नई स्पीच बनाई है अपने बोलने की, मैंने सोचा कुछ नया ट्राई करते हैं मार्केट में यार, क्योंकि एक जैसा सुनते सुनते आप बोर हो जाते होंगे। अगर आपको स्टाइल पसंद आए तो भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, नहीं आए तो भी लिखिएगा, वरना मैं अपना वही ड्रामे वाला लेकर आऊंगा। ठीक है, चलो भाई कमेंट सेक्शन में इज्जत से पढ़ा रहा हूं तो कमेंट कर दीजिएगा। चलिए अपना ध्यान रखिएगा। अब जाइए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर दीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ही एकमात्र सहारा है, नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर। जाते जाते एक टुच्चा सा मुच्चा सा लाइक देकर जाना।